hello friends, तो आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि आप सबको अपने android डिवाइस के अंदर एमुलेटर का यूज़ करके GTA 5 को किस तरीके से खेलना है। तो इसमें आज हम यूज़ करने वाले हैं gamehub emulator और ये वीडियो जो है स्पेशली ऐसे लोगों के लिए है जिनके पास लो एंड mali gpu वाला डिवाइस है, क्योंकि दोस्तों मेरा डिवाइस भी एक मिड रेंज डिवाइस ही है और मेरे फ़ोन के अंदर भी माली का ही gpu है और इस पर मैं GTA 5 काफ़ी ईजिली मैंने यहाँ पर रन कर दी थी। तो gamehub में आपको कौन कौन से सेटिंग्स करना है, क्या करना है, वो सब कुछ भी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए फटाफट से अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आपको ऐसे वीडियोस चाहिए तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको मेरे डिवाइस के स्पेक्स दिखाना चाहता हूं ताकि भाई आप सबको यहां पर यकीन हो जाए कि भाई मैं भी एक नॉर्मल सा डिवाइस यहां पर यूज़ कर रहा हूं। तो फटाफट से यहां पर सीपीयू जेड स्टार्ट करते हैं और मैं आपको मेरे डिवाइस के स्पेक्स दिखा देता हूँ। तो ये देखिए इसमें gpu जो है माली का ही है और बिल्कुल नॉर्मल सा दोस्तों यहाँ पर डिवाइस है, इतना हाई एंड डिवाइस भी नहीं है, मिड रेंज डिवाइस है, जैसे कि मैंने आप सबको पहले भी बताया था। तो चलिए अभी फटाफट से अपना gamehub emulator स्टार्ट करते हैं और उसमें मैं आप सबको सेटिंग्स बताता हूँ। तो gamehub emulator यहाँ पर हमारा स्टार्ट हो गया है और ये भाई काफ़ी अच्छा एमुलेटर लगा मुझे, क्योंकि मैंने बहुत सारे एमुलेटर का यूज़ किया है लेकिन किसी में भी भाई GTA 5 बिल्कुल रन नहीं हुआ। ये सिर्फ एक एमुलेटर ऐसा है जिसमें GTA 5 यहाँ पर रन हो गया है। तो चलिए अभी मैं आपको ऐसे सेटिंग्स दिखाता हूँ कि भाई आपको कौन कौन सी सेटिंग यहाँ पर अप्लाई करना है। तो गेम सेटिंग में हम लोग जाएंगे और सबसे पहले तो यहाँ पर रेजोल्यूशन जो है आप इसको एकदम लोएस्ट पर ही रखिए अगर आपका डिवाइस लो एंड है तो। उसके बाद आप सबको चले जाना है कंपेटेबिलिटी पर और यहाँ पर आप सबको कंपेटेबिलिटी लेयर में आपको वाइन नाइन पॉइंट फाइव ही रखना है और उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। gpu ड्राइवर में आप सबको अपना जो सिस्टम ड्राइवर है वो आप सबको सिलेक्ट करके रखना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पर मैंने कर दिया इसको सिलेक्ट सिस्टम ड्राइवर। देखिए बहुत सारे ड्राइवर है लेकिन इसमें आपको सिस्टम ड्राइवर ही सिलेक्ट करना है। उसके बाद डी एक्स वी के में आपको D X V K zero point ninety six ही सिलेक्ट करना है, इसके अलावा और कोई भी नहीं चलेगा। उसके बाद वी के डी थ्री में आपको टू पॉइंट ट्वेल्व वर्जन आपको सिलेक्ट करना है और बस इतने ही सेटिंग आपको करना है और कोई भी दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग में डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना आप कीजिए और उसके बाद आप प्ले के ऊपर क्लिक कर लीजिए। अभी मैंने इसको यहाँ पर जो है फोर एक्स स्पीड में सेट कर दिया है, क्योंकि मैं यहाँ पर वीडियो को कट करता तो भाई कुछ लोगों को ऐसा लगता कि भाई तूने एडिट करके जो है दूसरा डिवाइस में तो रन कर रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको फोर एक्स स्पीड में ही रखा है, क्योंकि मैं कट लगाऊंगा तो भाई लोगों को ऐसा लगेगा भाई एडिट कर दिया है वीडियो को। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा GTA 5 भाई बिल्कुल लोड हो रहा है अभी। ये सब थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रोसेस टाइम ले रहा है। और यहाँ पर दोस्तों इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि मेरा डिवाइस जो है काफ़ी लो एंड है, तो इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ पर ग्लिच जैसा आप सबको देखने को मिल रहा होगा भाई, ग्रा-, graphical ग्लिच जो है यहाँ पर हो रहा है कि भाई टेक्सचर सही से यहाँ पर विजिबल नहीं हो रहे हैं। और ये मेरे डिवाइस में नहीं, सभी डिवाइस में ऑलमोस्ट ये प्रॉब्लम है जिसमें भी माली का gpu है। आने वाले समय में भी gamehub वाले इस प्रॉब्लम को भी फिक्स कर देंगे।
भाई यहाँ पर पूरा का पूरा गेम जो है लोड हो गया है। तो अभी ये कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है ग्लिच की, तो फिर आने वाले समय में कुछ ना कुछ करके भाई gamehub वाले इसको सॉल्व कर देंगे। और भाई जैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा मैं आप सभी लोगों के लिए वीडियो बनाकर हाजिर हो जाऊंगा। तो भाई बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ऐसे और भी वीडियोस चाहिए तो यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर से कर लेगा। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।